4 अगस्त 2024 हरियाली अमावस के दिन करें ये खास उपाय, दूर होगी हर समस्या। तो आइए जानते हैं। तो इससे पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें। आज के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें, साफ वस्त्र धारण कर भगवान सूर्य को अर्घ्य दें। मंदिर की सफाई कर गंगाजल का छिड़काव शुद्ध करें। चौकी पर लाल या पीला कपड़ा बिछाकर भगवान शिव और माता पार्वती की मूर्ति को विराजमान करें। अब महादेव का अभिषेक करें और बेलपत्र, धतूरा और फूल समेत आदि चीजें अर्पित करें और माता पार्वती को 16 श्रृंगार की चीजें अर्पित करें। इसके पश्चात देशी घी का दीपक जलाकर आरती करें और शिव मंत्रों का जप करें। खीर, फल और हलवे का भोग लगाएं और लोगों में प्रसाद का वितरण करें। अंत में महादेव से जीवन में सुख शांति की कामना करें। इस दिन श्रद्धा अनुसार दान करना चाहिए। हरियाली अमावस्या के दिन दान का उत्तम मुहूर्त सुबह नौ बजकर पाँच मिनट से दोपहर दस बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद दूसरा मुहूर्त सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। तीसरा मुहूर्त दोपहर दो बजकर सात मिनट से दोपहर तीन बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। मान्यताओं के अनुसार अमावस्या के दिन बाल, नाखून आदि काटने से भी बचना चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन में कई तरह की परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं। इसके साथ ही अमावस्या तिथि पर बाल धोने की भी मनाही है। साथ ही इस तिथि पर शुभ कार्य जैसे मुंडन और गृह प्रवेश आदि भी नहीं करने चाहिए। अमावस्या के दिन खानपान का भी जरूरी रूप से ध्यान रखना चाहिए। इस दिन मांसमदिरा आदि का बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। साथ ही इस दिन लहसुन प्याज के सेवन से भी बचें। इन बातों का ध्यान न रखने पर व्यक्ति को धन संबंधी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। हरियाली अमावस्या पर पौधारोपण करना अत्यंत शुभ माना जाता है। धार्मिक मान्यता है कि इस दिन पेड़ पौधे लगाने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है और जीवन में खुशहाली आती है। यह दिन पर्यावरण की रक्षा और हरियाली को बढ़ावा देने के लिए आदर्श है। विशेष रूप से पीपल, तुलसी और आम के पौधे लगाना लाभकारी माना जाता है। विशेष रूप से धन में वृद्धि और karz से मुक्ति मिलता है।